जोहार दोस्तों, बिरसा मुंडा उन्नीसवीं सदी के एक प्रमुख आदिवासी जननायक थे। तो आइए जानते हैं आज बिरसा मुंडा के बारे में। रविंद्रनाथ टैगोर और बी आर अम्बेडकर के आने से बहुत पहले और महात्मा गांधी और भगत सिंह के स्वतंत्रता संग्राम में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के कुछ समय पहले अंग्रेजों को डराने वाले आदिवासी क्रांतिकारी बिरसा मुंडा थे। वर्तमान झारखंड में छोटा नागपुर पठार की वन भूमि से यह क्रांतिकारी एकमात्र आदिवासी नेता है जिसका चित्र संसद में लगा हुआ है। केवल पच्चीस वर्ष के थे जब रांची सेंट्रल जेल में ब्रिटिश अधिकारियों की हिरासत में उनकी मृत्यु हो गई थी। बिरसा मुंडा का जन्म पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचानवे को रांची जिले के उलीहातू गांव में हुआ था। मुंडा रीति रिवाज के अनुसार उनका नाम बृहस्पतिवार के हिसाब से बिरसा रखा गया था। बिरसा के पिता का नाम सुगना मुंडा और माता का नाम कर्मी हाटू था। बिरसा का बचपन अपने घर में, ननिहाल में और मौसी की ससुराल में बकरियों को चराते हुए बीता। बिरसा पढ़ाई में तेज थे, इसलिए स्कूल शिक्षक जयपाल नाग ने उन्हें जर्मन मिशन स्कूल में दाखिला लेने को कहा। बाद में उन्होंने कुछ दिन तक चाईबासा के जर्मन मिशन स्कूल में शिक्षा ग्रहण की, परंतु स्कूलों में उनकी आदिवासी संस्कृति का जो उपहास किया जाता था वह बिरसा को सहन नहीं हुआ। परिणाम स्वरूप अठारह सौ नब्बे में बिरसा ने जर्मन मिशन स्कूल छोड़ दिया, ईसाई धर्म छोड़ दिया और अपनी पारंपरिक आदिवासी विश्वास पर लौट गए। धीरे धीरे बिरसा का ध्यान मुंडा समुदाय की गरीबी की ओर गया। आज की तरह ही आदिवासियों का जीवन तब भी अभावों से भरा हुआ था। ना खाने को भात था, ना पहनने को कपड़े। एक तरफ गरीबी थी और दूसरी तरफ इंडियन फॉरेस्ट एक्ट अठारह सौ बयासी ने उनके जंगल छीन लिए थे। जो जंगल के दावेदार थे वही जंगलों से बेदखल कर दिए गए। यह देख बिरसा ने हथियार उठा लिया। उलगुलान शुरू हो गया था। अठारह सौ पंचानबे में बिरसा ने अंग्रेजों की लागू की गई जमींदारी प्रथा और राजस्व व्यवस्था के खिलाफ लड़ाई के साथ साथ जंगल जमीन की लड़ाई छेड़ी थी। बिरसा ने सूदखोर महाजनों के खिलाफ भी जंग का ऐलान किया। ये महाजन, जिन्हें वे दीकू कहते थे, कर्ज के बदले उनकी जमीन पर कब्जा कर लेते थे। यह मात्र विद्रोह नहीं था, यह आदिवासी अस्मिता और संस्कृति को बचाने के लिए संग्राम था।
बिरसा को लोग धरती बाबा के नाम से पुकारा और पूजा करते थे। उनके प्रभाव की वृद्धि के बाद पूरे इलाके के मुंडाओं में संगठित होने की इच्छा जागी। बिरसा ने अबुआ दिसुम अबुआ राज यानी हमारे देश हमारा राज का नारा दिया। अंग्रेजी सरकार के पांव उखड़ने लगे और भ्रष्ट जमींदार व पूंजीवादी बिरसा के नाम से भी कांपते थे। अठारह सौ संतानवे से उन्नीस सौ के बीच मुंडाओं और अंग्रेज सिपाहियों के बीच युद्ध होते रहे और बिरसा और उसके चाहने वाले लोगों ने अंग्रेजों की नाक में दम कर रखा था। अगस्त अठारह सौ संतानवे में बिरसा और उसके चार सौ सिपाहियों ने तीर कमानों से लैस होकर खूंटी थाने पर धावा बोल दिया। अठारह सौ अंठानबे में तंगा नदी के किनारे मुंडाओं की भिड़ंत अंग्रेज सेनाओं से हुई, जिसमें पहले तो अंग्रेजी सेना हार गई, लेकिन बाद में इसके बदले उस इलाके के बहुत से आदिवासी नेताओं की गिरफ्तारियां हुई। संख्या और संसाधन कम होने की वजह से बिरसा ने छापामार लड़ाई का सहारा लिया। रांची और उसके आसपास के इलाकों में पुलिस उससे आतंकित थी। अंग्रेजों ने उन्हें पकड़वाने के लिए पाँच सौ रुपये का इनाम रखा था, जो उस समय बहुत बड़ी रकम थी। बिरसा मुंडा और अंग्रेजों के बीच अंतिम और निर्णायक लड़ाई उन्नीस सौ में रांची के पास डुमरी पहाड़ी पर हुई। हजारों की संख्या में मुंडा आदिवासी बिरसा के नेतृत्व में लड़े, पर तीर कमान और भाले कब तक बंदूकों और तोपों का सामना करते। लोग बेरहमी से मार दिए गए। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ में स्टेट्समैन अखबार के मुताबिक इस लड़ाई में चार सौ लोगों की मृत्यु हो गई। बिरसा मुंडा की गिरफ्तारी उनकी जाति के ही दो व्यक्तियों ने धन के लालच में करा दिया। उन्हें तीन मार्च उन्नीस सौ को चक्रधरपुर से गिरफ्तार किया गया था। बिरसा ने अपने जीवन की अंतिम सांसें नौ जून उन्नीस सौ को रांची कारागार में ली। अंग्रेज सरकार ने मृत्यु का कारण हैजा बताया था, जबकि उसमें हैजा का कोई लक्षण नहीं था। उनके निधन के आठ साल बाद हालांकि अंग्रेजों ने छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट लागू किया, जिसने आदिवासी भूमि को गैर आदिवासियों को बेचने पर रोक लगा दी। उनकी स्मृति में रांची में बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार तथा बिरसा मुंडा हवाई अड्डा भी है। उनके नाम से कई संस्था है, कई यूनिवर्सिटी और कई इंस्टीट्यूशन भी बने हैं। तो दोस्तों, बस यही है बिरसा मुंडा की जीवनी। मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और अब आपको अच्छे से भी समझ में आया होगा बिरसा मुंडा की जीवनी के बारे में। इससे संबंधित अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट पर ज़रूर बताइए। अगर आप इसी तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमें लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, जल्द ही मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। Keep watching, keep growing.